नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी यूटूब चैनल पर आज हम बात करेंगे एक बहुत ती महत्तपुन जानकारी के बारे में जो आपके लिए बहुत इस वास्ते वर्दक है जी हाँ दोस्तों नीम के गुन फाइदे और उसके उप्योग भारत देश में नीम एक ब बड़ी बड़ी बिमारियों का इलाज भी उससे किया जाता है भारत देश में नीम का पेड़ घर में होना शुब माना जाता है लोग अपने घर में इसे लगाते हैं ताकि इसका फाइदा उठा सके भारत में नीम के पत्तों का निर्यात 34 देशों में किया जाता है नीम का स पहले जानते हैं नीम के फायदे, ये मलेरिया, पेलिया, सर्दी खांसी, डायविडिज, और अलसरादी बिमारी को ठीक कर दती है, और चेरे के दाग धब्बे को दूर करती है, और जो नीम के नुकसान है, पेट दर्द, बच्चे अगर नीम का प्रयोग करते हैं, तो मर भी स अब जानते हैं दोस्तों नीम के प्रयोग के बारे में, इसको कैसे यूज करना और किस रोग में कैसे आपने यूज करना है, वजन कम करने में सहाइक, अगर आप वजन कम करना चाहते हैं, तो रोज नीम का जूस पीना शूप कर दीच, इससे शरीर में मेटालिजम बढ़े थिख्यें को क únबवफ डिख does are noast जाना निव लेने से इंसेलींकि मातिरा श्रियुर्मिं बढ़ती है इसके लिए आपको रोजाया निवी पथियों के ढल़ता सुबह खाली पार करता है एक शोत्र फेस पाया गया कि नीम में प्रोटीन हया जोषूम sore में मुझूद क्यांसर के जवाने से लड़ता है वह उन्हें मारता है नीम का जूस रोज़ सुबह लेने से शरीर में मजूद सारे शाले अगर आपको मुहांसे, जुरियां, ब्लैक हेड, ड्राइ स्कीन याग अन्य स्कीन से जुड़ी कोई भी परशानी है तो इन सब परशानी का एक ही इलाज है नीम नीम में एंटी बेक्टिरल परपरटीज होती है जो किसी भी इन्फेक्शन वाले की टानल से लड़ने में में ताकत रखती है यह चेहरे से किसी भी तरह के दाग दब्बे को मिटा देती है इसके अलावा नीम एक तरह के टोनर वे मॉस्टराइजर की तरह काम करता है इसके लिए आपको नीम की पत्यों को तब तक उबालना है जब तक कि उसका पानी हरा न हो जाए अब छान कर ठंडा होने दे फिर इस पानी से दिन में दो से तीन पर मुझ को दोई इसके लावा आप इस पानी को नहाने के पाने मिलागर उपयोग कर सकते हैं इससे आपके श्रीर के सारे इंफेक्शन निकल जाएंगे दातों को मजबूती देती है नेम की डंठल यानि दातों का उपयोग सदियों से हमारे देश में दातों को साफ करने के लिए किया जाता है नेम में मौझूद एंटी बैक्टिरियल प्रोपरिटी दातों से जुड़ी सारी प्रशानी खतम कर देती है इससे आपके दातों में मजबूत वचमकदार बनते है आजगल के समय में सब लोग अधुनिक हो गए है दातों की जगए हम टुथ पैस बुरुष का इस्तेमल करते है आप अभी भी दिन में एक बर दातों का इस्तेमल करें तो फरक खुद बखुद आपको समझ में आ जाएगा नेम की रक्त की धमनियों में कच्टा कठा नहीं होन देता वे उसे साफ कर देता है जिस सरक्त का प्रवाज श्रीर में सही रहता है वे खुद भी साफ होता है नेम का जूस रोज पेने से श्रीर की में खुद की मात्रा बढ़ जाती है पेट की परशानियों को ब्याद दूर करता है पेट में जलन, अलसर, गैस इन सारी परशानियों का नेम का पानी पीकर दूर के जा सकता है यूरिन इंफेक्शन होने पर नेम की पत्यों खाली पेट चबाना चाहिए जल्दी आराम मिलेगा नेम के इतने सारे फायदे हैं दोस्तों के इसे आप असानी से अपनी रोज मरना की जिंदगी में शामिल कर सकते हैं इसे उप योग में लाने से आपको धेरव बिमारी उसे रात मिलेगी जिसके लिए अभी तक आप डॉक्टर्स के चक्र लगाया करते थे अगर अजीवन स्वस्त रहना चाहते हैं तो नेम का रासर जाना सुबह पीना शुरू कर दें सारे बिमारी से बचा जा सकता हैं बड़े बजुरक हमेश्या से नेम के फायदे बताते आएं लेकिन आपने शाद पहले उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया होगा क्योंकि आप इसके इतने फायदे नहीं जानते थे तो दोस्तों ये थी नेम के बारे में जानकरी उमीद है आपको ये सारे वीडियो संद आया होगा ये जानकरी अच्छी लगी होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए, अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाज